और इसे बीच बड़ी खबर यह है कि अमिताब बच्चन शूटिंग के दौरान घायल हो गए हैं एक एक्शन सीन की वो शूटिंग कर रहे थे जिस दौरान वो घायल हो इता है जानकार यह है कि हैदराबाद में अपने फिल्म प्रोजेक्ट के के लिए वो एक एक्शन सीन शूट कर रहे थे और तभी उन्हें चोट लगी है जिसमें उनकी पसलियों को नुक्सान पहुंचा है इसलियों में चोट लगी है उन्हें नुक्सान पहुंचा है इसी के बाद अब वो वापस मुंबई आये हैं जहां इलाज के साथ-साथ वो आराम भी कर रहे हैं यानि उन्होंने ब्रेक लिया है कुछ पर तो अमिता बच्चन हैदरबाद में शूटिंग कर रहे थे और इस उन्हें की पसलियों में चोट लगी है निलेश और जानकारी के साथ मुंबई से हमारे साथ जोड़ गए निलेश और क्या जानकारी आमिता आप की चोट को लेकर जब विशाल आपको बताएं कि सदी के महानायक कहे जाने वाले अमिता बच्चन के फैंस के लिए एक दुखत कबर ये सामने आई जब अमिता बच्चन ने अपने ब्लॉक के माध्यम से अपने करोनों फैंस तक ये संदेश पहुचाएगी किस प्रकार वो बीते दिनों आदराबाद में आने अमली फिल्म प्रोजेक्ट के के तहत एक एक एक्शन सीक्विन शूट कर रहे थे लेकिन इस दर्मियान एक्शन परफॉर्म करते हुए उनकी पसलियों में चोट आ गई और कुछ मसल जो टेर हैं वो उन्हें जिलना पड़ रहा है जिसमें उन्हें ब वहाँ पर वो रेस्ट कर रहे हैं आराम कर रहे हैं इस पूरे वाकियों को सिलसलवाल तरीके से उन्हें अपने ब्लॉग में मेंशन किया और अपने फैंस से दर्खवास्त की कि रोज शाम जिस परकार हमारी मुलकात हमारे बंगले पर होती थी वो कुछ दिनों तक नहीं हो हो सकेगी क्योंकि वो बेताशा दर्द में है और ऐसे में डॉक्टर की सला है कि वो बेडरेस्ट ही अपनाए ज्यादा एक्टिविटी ना करें तो ऐसे में फोन पर जरूर अविलेबल होंगे लेकिन जो शूटिंग है वो टाल दी चुकी है फैंस के साथ जोंका रोजाना रोज शाम इंटराक्शन होता था अब वो होना मुश्किल हो पाएगा तो इस पकार की जानकारी अमताव अचन द्वारा स्वायम उनके ब्लॉग में दे गई है जो कि उनके फैंस के लिए फिलहाल एक दुखत खबर है बलकुल और निलेश इससे पहले भी अपनी फिल्म मे से जानकारी दी है ऐसी कोई और जानकारी अजब बलकुल पहले अब सुरक्षा के लिहाज से वह कुछ अटक ठीक है लेकिन क्योंकि चोट उनकी पसलियों में लगी है रिपकेजिस में लगी है कुछ मशिल टैर हुए हैं ऐसे में उन्हें सांस लिने में तक कुछ दिक्कते मैसوس की जा रही है उनके द्वारा इस बात की सांस लिने तक की जो तक लीफ है वह फिलाल जिल ने लेकिन अमतावचन जिसन परकार हम जानते हैं सधी के महानाएक ही हूँ ही निहीं क्या जाता है कि ए जिक्र कर रही है कि कई धश्कों पहले जब उन्हें एक गंभीर चोट शूट को फिर से गजा रहे हैं तो इस बार भी आशा जदाई जा रहे हैं की अमता बचल से जल ठीक हों और दुबारा अपनी जो फिल्म है प्रोजेक्ट के उसमें एक बार फिल्स से नजर आए और उन्हें एंटर्टेन करते रहें ये चोट कितनी गंभीर है और रिकवरी में कितना समय लगेगा क्या ब्लॉग में इस बात का कोई जिक्र है जो ब्लॉग में अमता बचन दोरा जानकारी दी गए उन्होंने बताए कि उनके राइट रिपकेज में पसलियों में चोट लगी है ये वहां के जो काटिलेज हैं वो डामेज हुए है साथी जो कुछ मस्ल टेर है वो हुए है अब इस पूरी इंजिरी में तक्रीवन तक्रीवन दो हफते का जो समय है वो लग जाता है मेडिकेशन के आधार पर बात करें तो हाला कि इसमें आराम की स्थिती जादा महत्पूर्ण भूमिका निभाती है कि मस्ल टेर जो है वो अपने आप में अपना जो समय है वो लेते हैं ऐसे में जो दर्द है वो जरूर अमता बचन दोरा जहला जा रहा है और जिक्र कर रहे हैं कि दर्द को सबसाइट करने के लिए उन्हें KILLERS दी जा रहे हैं लेकिन सांस लेने जैसी जो चीजें हैं मुलभू चीजें उसमें उन्हें काफी दिक्कत मैसूस हो रही है लेकिन जो डॉक्टर दौरा जानकारी मिली है कि आहां तोर पर इस प्रकार की जब चोटे लगती है तो दो हफ़ते का समय लगता है लेकिन अमता वचन की जो उम्र है वो भी 70 के उपर है ऐसे में कई बार जो इंजरी की रिकवरी है उसमें आपकी जो उम्र है वो एक एहम रोल निभाती है तो समभवता कहें तो एक महेने का समय है अमता वचन को पूरी तरीके से ठीक होने में लग सकता है और इसलिए जो इस बात का जिक्राब कर रहे है निलेश की पिछली वारी चोट म उन्हें कहा जाता है तो यहीं एक उधारन भी उन्होंने दिया कि अभी वो अराम कर रहे हैं ब्लॉग के जरीए उन्होंने बताया कि अभी वो ठीक है। हमारे गेट के बाहर आते हैं कि हम जाते हैं अमतावचन रोजाना अपने फैंस के साथ रोज शाम उनके अविवदन करते हैं उन्हें से मुलकात करते हैं ऐसलिए उस ब्लॉग में उनकी दराई इस बात को कि अगर आप हमारे बंगले पर आना चाहते हैं हमसे मुलकात करने आना चाहते हैं तो कुछ दिन आपको इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि मैं आपसे मिल नहीं पाऊंगो तो आप समझ पाएंगी कि कि किस तरह की कलाकार अमतावचन है कि खुद भलेगी का दर्द में है एक महसूस करना है लेकिन अभी भी उन्हें पास लोटेंगे उन्होंने ब्लॉग में क्या कुछ लिखा है जरा ये बता देते हैं हमिताव ने अपने ब्लॉग में लिखा है कि रिब केज में मांसपेशी फट गई है शूटिंग को रद कर दिया गया है पट्टी बांदी गई ह और इलाज किया जा रहा है उन्होंने लिखा कि काफे ज़ादा दर्द हो रहा है हिलने दुलने में भी तकलीफ हो रही है सास लेने में भी दिक्कत आ रही है और इस दर्द के लिए मुझे कुछ दवाएं दी गई है ठीक होने में अभी कुछ हफते लगेंगे ये बात उन्होंने अपने ब्लॉग में साफ कर दी है कि ये कुछ दिनों की बात नहीं है कुछ हफते लगेंगे अभी ठीक होने में ये ब्लॉग में अमिताब बच्चन ने जानकारी दी है जो पूरा सिक्वेंस है वो फिलहाल अमता बचन की इस इंजरी के चलते रुख गया है आपको बताएं कि ये प्रोजेक्ट के एक मल्टी लिंग्वल फिल्म है जिसमें साउथ की सुपरस्टार प्रभास के साथ-साथ अमिता बचन और दिपका पादकून जैसे जो एलिस्टर खां़ुएक इस पूरे प्रोजेक्ट को डिस्टब करती फिलहाल नजर आ रहritis है 이건 क्यूक्टि अमता बच्चन करॉण के चाहने वाले अदेश भर में ऐसे में ना सिर्व फिल्म के कलकार शाह कलकार फिल्म के निर्माता इस बात को जादा फोकस कि जो इंजिरी है उस पह फ उपस्टार उनकी फिल्म से एक इंजिरी की चलते बहार हो या उस पूरे सिक्वेंस में कोई डिस्टर्बेंस हो कि कम जानते हैं कि अमता बचन का रिप्लेश्मेंट हासिल कर पाना बहुत जादा मुश्किल है और इनी सब पहलों को मद्दे नज़र रखते हो इस पूरी शू को रद कर दिया गया है और दर्द काफी जादा हो रहा है तकलीफ काफी जादा हो रही है